और यह मुझे लगता कि दुर्भाग गया है कि हम कुछ भी इस जिंदगी में ट्रांजेक्शनल जी रहे हैं चाहे मेड के साथ भी वो जिससे पेट्रोल डलाते हो वो गाड़ी में आके पेट्रोल डलाता है वो भी ट्रांजेक्शनल होता है हमारे लिए बत दुर्भाग गया मेरे देखे कि अगर मेरे दोसने मेरे मुताबिक काम नहीं गया तो मैने छोड़ दिया दोस मतलब वट आभी सेंग इस प्रेशनचिप क्या हमें यह बात करनी पड़ेगी किसको रेलेशनचिप मान रहे हो आप इसका मतलब अधिक को रेलेशनचिप मान रहे हो राजक्शन मतलब एक्सपेक्टेशन का लेग देन आपने मेरी जरूद पूरी की मैने आपकी जरूद पूरस की इसंते चाहे वो जरूद एमोशनली कियू ना हो, है तो सालो है तो आव मेरी भीवी ये करेगा, पती में भी भी ये करेगा, इसंन अला मियन में धा हुआ pioneer ऑक बत्राजर को बस्येए है दो दो मरे घृत है, टो इसा मतलब है कि हमें तो इसका मतलब भी पर पता ही नहीं चला what is a relationship then? आदी से जादी जिंदगियां गुजार दी हमने और हमें पता नहीं के relationship actually क्या है? What is a relationship then? And the reason we have not learnt what is a relationship because we are not operating from here. But when I say live from here, meaning you are living from beyond your I, me and minus. आप अपने ego self से beyond जीना शुरू किये. आप अपने selfishness से beyond लोगों से relate करना शुरू किये. आप लोगों की खुशी के लिए, लोगों की सुख के लिए उनके साथ relate करना शुरू किये. ये हमारी जीवन में beginning हुई selflessness की. और relating सिरफ उसी platform पे हो सकती इसमें था. और किसी platform पे relating हो ही नहीं सकती. कुछ भी हो रहा है तो वो रिलेटिंग नहीं है in the true sense. Start to see your own truths. Start to see your own जो अपने आपको अपने धोखे दिया हुआ. Start to see that. पर्मात्मा ने आपको एकदम 100% freedom दिया. तु जो मर्जी कर, तु जैसे मर्जी जी. पूरा तिरको एकदम सोई-सोई जीना वो भी possibility है. क्योंकि सांस तो चलती रही. तुने टीवी देखते हुए जीना है, बिलकुल एकदम बेहोशी में है. तु बेहोशी में जी ले. जिन्दा रखे का वो तुमें रफिर दी. और तुमें बुद्ध होके जीना है, वो भी उन्होंने तुमें दे दिया. कि ये पाथ भी दे दिया. ये ऐसे बुद्ध होके भी जी सकते हो. चोईस तुमारी है, कैसे जीना है. और हर आदमी को वही फ्रीडम देनी होगी, जो आप अपने लिए चाह रहे हूँ. जो भी हम बात कर रहे हैं. कि जो परमात्मा ने आपको फ्रीडम दी, वही आपको अपने पती बच्चे को देनी होगी. रूल सब के लिए सेम होगा, यार. ऐसा नहीं, मैं spiritual होगया, तो मेरे रूल अलग और वो संसारी के तो उनके रूल अलग, ये नहीं चलेगा, यार. Manipulation नहीं चलेगी. Purity चाहिए अंदर तक. साफ एक तम. और भाव ये रहेगा, मदद करेंगा यार, एक दूसरे की. कोई अगर अडियल हो रहा है, तो चलो बात करते हैं उन से. क्या दो लोग, 40-45 साल की उमर में, इतने मैचूर नहीं कि वो बात कर सकें. Communication. A simple, pure communication. 90-95% people are reasonable enough to have a dialogue. 90-90. 5% होंगे अडियल लोग बिलकुल. नहीं समझेंगे बात, नहीं बात करना चाहेंगे. आप बहुते सारे डिवाइज उस करोगे, फिर भी बात नहीं बनेगी. 5% होंगे ऐसे. वहाँ कोई और हमें टेक्नीक यूस करना पड़ेगा. But 95% cases में, communication works में था. But हमारा problem यह है, कि हम communication चुरू करते हैं, end से. Exactly. You never start a communication from a blank state. कभी करके देगा आपने किसी वेक्ती के साथ communication from a blank state. Beautiful. Beautiful. So just see, most of the time when we communicate with somebody, a desired result is already there in our head. Outcome define कर लिया आपने. अब आप मनिपलेट करके उस outcome तक जाना चाहरे हो. और अगला आदमी भी यही कर रहा है. उसने भी एक outcome बना ली. वो भी मनिपलेट करके अपने outcome की तरफ जाता है. Communication breakdown हो जाता है. यार, communication तो हो यह नहीं रहा.